दूर दराज इलाके में आज भी इस तरह से हो रही हैं शादियां, लोगों को करना पड़ रहा है दिक्कतों का सामना। नमस्कार, आप सभी का एक बार फिर से हमारी एक और नई वीडियो में स्वागत है। अपने मोबाइल स्क्रीन पर जो तस्वीरें आप देख रहे हैं, सबसे पहले तमाम दर्शकों को जानकारी दे दें, ये तस्वीरें उधमपुर ज़िले की हैं। हमने कोशिश की कि इस वीडियो के माध्यम से सरकार से कुछ सवाल पूछे जाएं कि आखिर दूर दराज इलाके में अभी तक पक्के रास्ते क्यों नहीं बन पा रहे, क्योंकि अगर कोई भी शादी दूर दराज इलाके में होती है तो लोगों को काफ़ी दिक्कतों का सामना करना पड़ता है। अगर आपको नज़र आ रही होगी तो एक बारात है दूल्हे की, जो यहाँ से पैदल चलकर आएगी। कम से कम तीन से चार किलोमीटर, हो सकता है पाँच किलोमीटर का रास्ता भी हो। ये बारात पैदल चलकर गाड़ियों तक पहुँचेगी, उसके बाद कहीं ना कहीं इन्हें गाड़ियों की मदद से बाकी का सफ़र तय करना है। लेकिन इतना पैदल सफ़र तय करना बहुत मुश्किल रहता है, क्योंकि जो शादियां रहती हैं वो बार-बार नहीं होती। एक ही बार शादी होती है तो लोगों को काफ़ी खुशी होती है कि वो खुशी-खुशी से जाएं, लेकिन जब रास्ता ही इतना ख़राब होगा तो उनकी तमाम खुशियों पर पानी फिर जाएगा। इस वीडियो के माध्यम से यही कोशिश है हमारी, अगर प्रशासन तक ये वीडियो पहुंचता है तो ज़रूर जो दूर दराज के इलाके हैं उधमपुर के, चाहे जम्मू कश्मीर का कोई भी ज़िला, तो वहाँ पर कहीं ना कहीं रास्ते का बंदोबस्त किया जाए। आप देख सकते हैं कि किस तरह से जो तमाम बाराती आपको नज़र आ रहे हैं, जूम करके हम दिखाने की कोशिश कर रहे हैं कि तमाम जंगलों का सफ़र तय करके जा रहे हैं। अगर रास्ता पक्का होता तो कहीं ना कहीं इन्हें खुशी मिलती और जो इनका खुशी का जो समय है वो अच्छा जाता। लेकिन कहीं ना कहीं आप देख सकते हैं किस तरह से ये पैदल सफ़र तय कर कर गाड़ियों तक पहुंचेंगे। हमने कोशिश करी है जूम करके दिखाने की। अगर प्रशासन तक ये वीडियो पहुंचता है तो ज़रूर उधमपुर ज़िले में जाकर ऐसे गांव जहां पर रास्ता नहीं है, आप देख सकते हैं ये रास्ता है, बारिश की वजह से ये रास्ता बिल्कुल बह चुका है। जूम करके हम आपको दिखाएंगे, आपको एक गाड़ी भी नज़र आ रही होगी, ये बसेस हैं, लेकिन यहाँ तक पहुँचने के लिए अभी काफ़ी समय इनको लगेगा। बहुत दूर से ये चलकर आएंगे, फिर जाके वो इन गाड़ियों तक पहुँच पाएंगे और बाकी का जो सफ़र है वो गाड़ियों से तय कर पाएंगे।
अक्सर ऐसी शादियाँ पहले होती थी, बहुत साल पहले अगर बात करें 20 से 25 साल पहले ऐसी शादियाँ देखने को मिलती थी, लेकिन अब भी कहीं ना कहीं जम्मू कश्मीर के कुछ ऐसे ज़िले हैं, ऐसे गांव हैं जहां पर अभी भी लोगों को काफ़ी पैदल सफ़र तय करना पड़ता है शादियों में, जिससे लोगों को काफ़ी दिक्कत का सामना करना पड़ता है। आप देख पा रहे होंगे ये रोड है, हालांकि इस पर कोशिश की है प्रशासन ने रोड को पक्का करने की, लेकिन बारिश की वजह से ये रोड बिल्कुल ख़राब हो चुका है। अगर इस रोड के ऊपर कहीं ना कहीं मैकडमाइजेशन हुआ होता, नाले निकले होते, डंगे दिए होते, तो कहीं ना कहीं ये रोड नहीं बहती और लोगों को इस तरह से पैदल चलकर नहीं आना पड़ता। यही कोशिश है इस वीडियो से। प्रशासन से गुहार है कि जल्द से जल्द लोगों की ये छोटी-छोटी जो दिक्कतें हैं इनको जल्द से जल्द पूरा किया जाए। और तमाम व्यूअर्स से मेरी यही गुजारिश है कि इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि ये वीडियो प्रशासन तक पहुंच पाए और कहीं ना कहीं ऐसे गांव जो भी जम्मू कश्मीर में है उन लोगों की जो समस्याएं हैं रास्ते को लेकर, हालांकि हर कोई चाहता है कि रास्ता पक्का हो, कहीं ना कहीं जब शादियां आती हैं या कोई भी किसी को हॉस्पिटल जाना है, स्कूल जाना है, दुकान जाना है, तो बारिश के समय में उनके रास्ते सही रहें। आपको ये वीडियो किस तरह का लगा आप ज़रूर कमेंट बॉक्स में राय रख सकते हैं। फ़िलहाल लोग सभी वहां पहुंच चुके हैं जहां उन्हें पहुंचना था, लेकिन जूम करके हम आपको दिखाएंगे। अभी फिर इनको इतनी दूर नीचे जाना है तो रास्ता नहीं है, पैदल ही सफ़र तय किया जाएगा। फिलहाल इसी वीडियो के साथ आप हमें दें इजाज़त। आप सभी अपना ध्यान रखें और इस वीडियो को शेयर करें ताकि प्रशासन तक ये वीडियो पहुंच सके। नमस्कार, जय हिंद।
खरे घोड़ी वाला।